प्याज की कीमतों में आ रही तेजी इन दिनों चर्चा का विषय बनी हुई है। दरअसल प्याज की पैदावार इस साल कम हुई है, जिसके चलते सरकार ने निर्यात पर लगा प्रतिबंध भी हटा दिया। इसके अलावा प्याज खराब होने की नई मुसीबत का व्यापारियों को सामना करना पड़ रहा है। इन सभी के कारण प्याज के दाम आसमान पर पहुंच गए हैं। आजादपुर थोक मंडी में प्याज पचास रुपए किलो में बिक रहा है, जो एक महीने पहले तीस रुपए प्रति किलो में मिल रहा था। पिछले काफी दिनों से मध्य प्रदेश में प्याज खराब होने की खबर आ रही है, जिसके पीछे का कारण है हीटवेव। आजादपुर सब्जी मंडी में प्याज कारोबारियों का कहना है कि प्याज की पैदावार कम होने के कारण दाम बढ़ रहे हैं। कारोबारियों का कहना है कि बारिश कम होने के चलते कई जगह फसल खराब हुई है, इसकी वजह से दामों में तेजी आई है। वहीं मंडी व्यापारियों ने यह आशंका जताई है कि आगे भी प्याज के दाम बढ़ने वाले हैं। आपको बता दें कि देश में प्याज की सबसे बड़ी होलसेल मंडी महाराष्ट्र में नासिक के पास लासलगांव में है। वहीं इस समय प्याज के दाम दो साल के उच्चतम स्तर पर पहुंच गए हैं। पिछले सप्ताह वहीं अच्छे किस्म का प्याज उनचास शून्य शून्य रुपये प्रति क्विंटल नीलाम हुआ था। इसके दिल्ली पहुंचने पर प्रति क्विंटल करीब 600 से 800 रुपये का भाड़ा जुटता है। ऐसे में दिल्ली में प्याज तो महंगा होगा ही। उधर मध्य प्रदेश में मौसम की वजह से प्याज की फसल खराब हो रही है, जिससे प्याज के रेट भी तेजी से बढ़ रहे हैं। Bureau report, market times TV.